नमस्कार, आप देख रहे हैं Jio news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में तीन अहम परियोजनाओं का किया उद्घाटन, किसान सूर्योदय योजना का किया शुभारंभ। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में तीन प्रमुख परियोजनाओं का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने गुजरात के किसानों के लिए किसान सूर्योदय योजना का शुभारंभ करने के साथ अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में UN Mehta institute of cardiology and research centre के साथ पीडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल और टेली कार्डियोलॉजी के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन का उद्घाटन किया। गिरनार में एक रोपवे परियोजना का भी उन्होंने शुभारंभ किया। किसान सूर्योदय योजना के तहत किसान सुबह पाँच बजे से रात के नौ बजे तक बिजली पा सकेंगे। गुजरात सरकार ने 2023 तक इस परियोजना के तहत पारेषण अवसंरचना स्थापित करने के लिए 3500 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया है। 2020-21 के लिए दाहोद, पाटन, महिसागर, पंचमहल, छोटा उदयपुर, खेड़ा, तापी, वलसाड़, आनंद और गिर सोमनाथ को योजना के तहत शामिल किया गया है। शेष जिलों को 2022-23 तक चरणबद्ध तरीके से कवर किया जाएगा। भारत में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा अठहत्तर लाख चौदह हजार के पार, एक दिन में तिरपन हजार तीन सौ सत्तर नए मामले हुए दर्ज। जी हां, चार दिन पहले सैंतालीस हजार से नीचे मामले आने के बाद कोरोना के ताज़ा मामलों ने एक बार फिर से उसमें बढ़ोतरी दर्ज की है। पिछले 24 घंटों में तिरपन हजार तीन सौ सत्तर नए मामले सामने आए हैं, जबकि 650 लोगों की जान चली गई है। इसके साथ ही देश में इस बीमारी के कुल मामलों की संख्या बढ़कर अठहत्तर लाख चौदह हजार छह सौ बरासी हो गई है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों ने इसका खुलासा किया है। कुल कोविड मामलों में से छह लाख अस्सी हजार छह सौ अस्सी वर्तमान में सक्रिय हैं। सत्तर लाख सोलह हजार छियालीस लोगों को ठीक हो जाने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है, जबकि एक लाख सत्रह हजार नौ सौ छप्पन इस बीमारी से अब तक जान गंवा चुके हैं। मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार रिकवरी दर नवासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत है, जबकि मरने वाले लोगों का दर एक दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। तेजस्वी यादव ने जारी किया आरजेडी का घोषणा पत्र, 10 लाख युवाओं को किया नौकरी का वादा। जी हां, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के मद्देनजर सूबे का सियासी पारा चढ़ा हुआ है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि राज्य में सीधी टक्कर नीतीश कुमार बनाम युवा तेजस्वी यादव है। सभी पार्टियां अपना घोषणा पत्र जारी कर वोटरों को लुभाने की कोशिश में जुटी हुई हैं। इसी बीच राष्ट्रीय जनता दल के नेता और महागठबंधन की तरफ से सीएम उम्मीदवार तेजस्वी यादव ने पार्टी का घोषणा पत्र जारी किया है।
16 पन्ने के घोषणा पत्र में 10 लाख नौकरियों की बात आरजेडी ने पहली कैबिनेट मीटिंग में देने की बात कही है। तेजस्वी यादव ने घोषणा पत्र जारी करते हुए कहा कि भाजपा वाले बताएं कि उनका मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है, नीतीश कुमार हैं क्या? नीतीश कुमार ने तो 10 लाख नौकरियों पर ही हाथ खड़े कर दिए थे कि वे कहां से देंगे, तो Bjp कहां से देगी? नेतृत्व तो नीतीश कुमार कर रहे हैं, तो ये बेवकूफ़ किसे बना रहे हैं? चिराग पासवान का सीएम नीतीश कुमार पर बड़ा हमला, कहा शराबबंदी के नाम पर बिहारियों को तस्कर बनाया जा रहा है। जी हां, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर जैसे जैसे वोटिंग नजदीक आ रही है, वैसे ही नेताओं की तरफ से एक दूसरे पर जवाबी हमले तेज हो गए हैं। सूबे में विपक्ष में मौजूद सभी दलों के निशाने पर खास करके नीतीश कुमार हैं। एनडीए से अलग होकर चुनाव लड़ रही एलजेपी पूरी तरह से नीतीश कुमार पर हमलावर है। चिराग पासवान Bjp पर निशाना नहीं साध रहे हैं। इसी बीच सूबे में शराबबंदी को लेकर चिराग पासवान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि शराबबंदी के नाम पर बिहारियों को तस्कर बनाया जा रहा है। चिराग पासवान ने ट्वीट करते हुए लिखा कि शराबबंदी के नाम पर बिहारियों को तस्कर बनाया जा रहा है। बिहार की माताएं बहनें अपनों को तस्कर बनते नहीं देखना चाहती। बिहार के मुख्यमंत्री के संग सभी मंत्रियों को पता है कि बिहारी रोजगार के अभाव में शराब तस्करी की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन सब के सब मानो उनको सांप सूंघ गया है। कांग्रेस ने प्रधानमंत्री पर साधा निशाना, कहा जब सड़कों पर बिहार के मजदूर भूखे प्यासे पैदल आ रहे थे तब नरेंद्र मोदी ने नहीं की कोई मदद। जी हां, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के लिए वोटिंग में महज कुछ ही दिन अब बचे हुए हैं। यही कारण है कि राजनीतिक दलों की तरफ से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप तेज हो गए हैं। कांग्रेस लगातार हर मोर्चे पर Bjp, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार को घेरती नजर आ रही है। इसी बीच एक बार फिर कांग्रेस ने प्रधानमंत्री पर हमला बोला है। कांग्रेस ने कहा कि जब सड़कों पर बिहार के मजदूर भूखे प्यासे पैदल आ रहे थे तब नरेंद्र मोदी ने कोई मदद नहीं की। कांग्रेस के एक आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए लिखा गया है कि जब सड़कों पर बिहार के मजदूर भूखे प्यासे पैदल आ रहे थे तब प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपना दायित्व नहीं निभाया, कोई मदद नहीं की। प्रधानमंत्री ने ऐसे संकट की घड़ी में आपकी मदद नहीं की।